हेलो फ्रेंड्स, और आप सब लोग कैसे हैं? तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि आप बाज़ार जैसा कुरकुरा फूला हुआ गोलगप्पा कैसे बना सकते हैं, वो भी घर पर। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो गोलगप्पा बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पे सूजी। तो यहाँ पे देखिए मैंने सूजी लिया है, आप सूजी कोई भी क्वालिटी की ले सकते हैं यहाँ पे। तो एक कटोरी तकरीबन मैंने सूजी लिया है और लिया है एक छोटी कटोरी मैदा। तो अब मैंने सूजी को इसमें एक देखिए बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है और उसमें मैं अब डालूँगी ये मैदा और साथ में इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक ताकि हमारे गोलगप्पे नमकीन रहें। और अब इसको पहले मैं मिक्स कर लूँगी और फिर इसमें डालूँगी थोड़ा थोड़ा पानी। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका हमें टाइट डो बना के तैयार करना है। बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है, लेकिन सॉफ्ट नहीं रखेंगे, क्योंकि अगर सॉफ्ट रखेंगे तो हमारे गोलगप्पे कुरकुरे नहीं बनेंगे, मतलब क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके मैंने इसको देखिए गूँध लिया है। और अब इसको तकरीबन मैं 10 से 15 मिनट के लिए साइड में रखूँगी ताकि सूजी को जितना भी पानी सोखना हो सूजी उतना पानी सोख सके। तकरीबन 15 मिनट मैंने इसे रेस्ट पे रखा था। अभी ये देखिए ये और टाइट हो चुका है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी लगा के मैं इसको थोड़ा सा सॉफ्ट करूँगी। पाँच मिनट मैंने इसको बाउल में गूंदा है और अब इसको दो से तीन मिनट मैं ऐसे ही किचन प्लेटफॉर्म पे गूंदूंगी इस तरह से। इसको गूंदना ज़्यादा ज़रूरी है। जितने अच्छे तरीके से आप इसको गूंदेंगे, मतलब जितने अच्छे तरीके से आप इसकी धुलाई करेंगे, ये उतना ही अच्छा फूलेगा और अच्छा बनेगा। तो थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है और थोड़ा सा मेहनत वाला है, लेकिन रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आता है। इतना अच्छा रिज़ल्ट आता है कि आपका दिल करेगा कि आप बार-बार यही बनाएं। तो फिर मैंने इसको गूंद लिया है। इसकी देखिए साइन यही है अच्छा गूंदने का, जब ये इस तरह से बिल्कुल चिकना पेड़ा इसका बनके तैयार हो जाए तब आप समझिए ये आपका आटा बिल्कुल परफेक्टली गूंद चुका है। तो अभी देखिए मैंने इसका तीन पार्ट किया है और अब मैं इसकी लोइयाँ अच्छे तरीके से बना लूँगी। तो अभी देखिए मैंने इसका लोई बना लिया है और अब मैं इसे बेल लूँगी। तो यहाँ पे देखिए ये बेलते वक्त चिपकेगा, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि यहाँ पे मैदा लगा सकते हैं या आप चाहें तो आटा भी लगा सकते हैं। अगर दोनों चीज़ नहीं लगाना चाहते हैं तो आप तेल लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा तेल लगाऊंगी। तो देखिए मैंने लोई पे भी हल्का सा बिल्कुल तेल लगाया है और बेलन पे भी बिल्कुल हल्का सा तेल लगा लिया है और अब इसे बेल लेना है।
तो अभी देखिए मैंने इसे बेल लिया है और एक बात का ध्यान रखिएगा, पूड़ियों को एकदम पतला बेलना है। मतलब इस जो हमने रोटी शीट को तैयार किया इसको बिल्कुल पतला बेलना है, क्योंकि पतला बेलेंगे तभी हमारी क्रिस्पी पूड़ियाँ बनके तैयार होंगी। तो देखिए मैंने यहाँ पे गिलास इस साइज़ का लिया है, उससे कट किया है। आप चाहें तो कटर भी ले सकते हैं जो आता है, या आपके पास कटर ना हो तो किसी डिब्बे का जो मीडियम साइज़ का ढक्कन हो उससे भी आप इसे कट कर सकते हैं। तो इतनी पतली हमें पूड़ियाँ रखनी है और इसी तरीके से सारी पूड़ियों को हम बेल के कट करके तैयार कर लेंगे। तो मैंने सारी पूड़ियों को तैयार कर लिया है। तेल को भी मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था, तो ये गर्म हो चुका है। अब हम इसमें पूड़ियों को डाल के फ्राई करेंगे। तो फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। बस आप इतना ध्यान रखिए कि तेल बहुत ही ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए कि इसमें से धुआँ निकले, और बहुत ही ज़्यादा लो नहीं होना चाहिए। तो मीडियम फ्लेम पे ही मैं इसे फ्राई कर रही हूँ, आप भी मीडियम फ्लेम पे फ्राई करें। तो देखिए बिल्कुल फूली फूली पूड़ियाँ बनके हमारी तैयार हो रही हैं। पूड़ियों को डालना है, फिर हल्का सा हम इस तरह से इसको पुश करेंगे, फटाक से ऊपर आ जाएंगे। देखिए मैंने बिना बेकिंग सोडे के इस पूड़ी को तैयार किया, बिल्कुल फूली फूली पूड़ियाँ बनके तैयार हुई हैं। और इसको किस स्टेज पे निकालना है मैं आपको ये भी बता देती हूँ। जब इस तरह से डार्क हो जाएगा तभी हम निकालेंगे। देखिए इसमें एक पूड़ी सबसे डार्क है, ये वाली। जब इस स्टेज पे हो जाएगा तभी हम इसको निकालेंगे, क्योंकि अगर लाइट कलर पे हम इस निकाल लेंगे इसको तो ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसे हमें डार्क कलर पे ही निकालना है। जैसे आप मार्केट से लाते हैं, आपने ध्यान दिया होगा सारी डार्क कलर की रहती हैं, वैसे ही। और अगर आप चाहें तो इसे स्टोर भी कर सकते हैं जब तक चाहें तब तक के लिए, किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख के। लेकिन इसको कम्प्लीटली ठंडा होने के बाद ही आप स्टोर करिएगा। अगर आप इसे गरम-गरम स्टोर कर देंगे, मतलब किसी भी डिब्बे में रख देंगे, तो उसमें नमी आ जाएगी, जिसके वजह से ये सब मुलायम हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ऑलमोस्ट मेरी सारी पूड़ियाँ फूल जा रही हैं। इतने इजी स्टेप्स में आप इसको बना सकते हैं। तो पूड़ियाँ तो बनके तैयार हैं, पानी भी बना लीजिए और इसमें स्टफ़ करने के लिए छोला या आलू की स्टफिंग भी बना लीजिए। बस फिर इंजॉय करिए इस रेसिपी को। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई होगी। और इसी तरीके से मैं सारे पूड़ियों को फ्राई कर लूँगी। अब चलिए मैं इसका आपको क्रंच सुना देती हूँ, लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो अब मैं लूँगी यहाँ पे एक पूड़ी और ये देखिए, सुनिए बहुत ध्यान से इसका क्रंच। सारी पूड़ियाँ बहुत ही क्रंची है। तो याद है ना आपको वीडियो पसंद आने पर क्या करना है, चलिए फटाफट वो सब कर दीजिए। मिलती हूँ आपसे एक और नई रेसिपी के साथ जल्दी।